नमस्कार, स्वागत है आपका India News पर और मैं हूं आपके साथ स्वाति सिंह। जेल में चेकिंग होना आम बात है, लेकिन एक साथ 17 जेलों में छापा पड़ना सोचने वाली बात है। गुजरात की कई जिला जेलों में एक बड़ा सर्च ऑपरेशन शुरू किया गया। राज्य की अलग-अलग 19 जिला की जेलों में शुरू इस ऑपरेशन, सर्च ऑपरेशन को गृह मंत्री हर्ष संघवी की अध्यक्षता में आ, किया जा रहा था। इस संबंध में गृह मंत्री ने कल देर शाम तक आपात बैठक बुलाई थी, जिसके बाद पूरे राज्य की जेलों में एक बड़ा सर्च अभियान चलाया गया। गुजरात के अहमदाबाद, राजकोट, बड़ौदा, सूरत और नर्मदा जैसे कई शहरों की जेल में सर्च ऑपरेशन शुरू किया गया। इस ऑपरेशन में 1700 सुरक्षा कर्मियों को लगाया गया था। अब सवाल है कि police को अचानक सर्च ऑपरेशन क्यों करना पड़ा? police के हाथ ऐसी कौन सी जानकारी लग गई थी जिसके वजह से उन्हें रात में यूं अचानक सर्च ऑपरेशन करने की नौबत आ गई? इसके पीछे की कई वजह सामने आ रही है, जिसमें पहली वजह तो यही है कि जिस जेल पर सबसे ज्यादा फोकस किया गया वो थी साबरमती जेल। जी हाँ, वही साबरमती जेल जिसमें माफिया अतीक अहमद कैद है। गैंगस्टर अतीक अहमद ने जेल में रहते हुए उमेश पाल की हत्या की प्लानिंग की थी। माना जा रहा है कि यह पूरी कार्रवाई आईबी के इनपुट मिलने के बाद की गई, जिसमें बताया गया कि अतीक अहमद ने जेल से एक व्हाट्सएप कॉल के जरिए उमेश की हत्या की साजिश रची थी। वहीं दूसरी वजह यह भी रही है कि गैंगस्टर की गैर कानूनी गतिविधियों पर नकेल कसना था, इसलिए police ने यह कदम उठाया, क्योंकि राज्य की जेलों में मोबाइल फोन मिलने की घटनाएं अक्सर होती रहती हैं और खेड़ा जिले की बिलोदरा जिला जेल में पहले भी एक मोबाइल फोन मिल चुका है और जेल में कैदियों की यहां तक कि शराब पार्टी का भी एक वीडियो वायरल हो चुका है, जहां पर कैदियों की गतिविधि पर नजर रखते हुए ये पूरा का पूरा सर्च ऑपरेशन चलाया गया। वहीं अब इस सर्च ऑपरेशन के दौरान भुज की पलारा जेल में कैदियों के पास से 6 मोबाइल फोन मिल गए। चेकिंग के दौरान मोबाइल फोन और सिम कार्ड भी बरामद कर लिए गए। छापेमारी अहमदाबाद की Sabarmati central jail, Vadodara central jail, Surat की लाजपोर जेल और राजकोट जेल समेत राज्य की 17 जेलों में हुई। police ने रात भर छापेमारी की है। सूरत की जेल में छापेमारी के दौरान कैदियों ने काफी हंगामा भी काटा, यहां तक कि हालात बेकाबू हो गए, जिसके बाद करीब 150 पुलिसकर्मियों को जेलों के अंदर जाना पड़ा। गुजरात की जेलों में मिड नाइट एक्शन चल रहा था और खुद राज्य के गृह मंत्री हर्ष संघवी कंट्रोल रूम में बैठकर इस पूरी छापेमारी को लाइव देख रहे थे।
पूरी छापेमारी लाइव देखी गई और जेलों के अंदर सर्च ऑपरेशन चलाया गया, जिसमें यह कहा गया कि कैदियों की गतिविधियों पर नजर रखने के लिए किस तरीके से कैदियों की जो है वहां पर क्या उनके साथ बर्ताव किया जाता है, किस तरीके की चीजें कैदियों के साथ होती है, क्या कैदी करते हैं, क्या कैदियों से कौन मिलने आ रहा होता है, वो तमाम चीजें हर एक जेल में सर्च ऑपरेशन के द्वारा खोजी गई। तो इन सब के पीछे जो वजह निकल के सामने आई वो हमने आपको बताई कि इस तरीके से अतीक अहमद के ऊपर नजर रखते हुए और तमाम वो कैदी जो वहां पर अपनी तमाम गतिविधियां करते हैं उन पर नजर रखते हुए ये सर्च ऑपरेशन चलाया गया। आपको क्या लगता है ऐसे सर्च ऑपरेशन बहुत ज्यादा जरूरी हैं, खासकर जेलों में, क्योंकि कैदी जो होते हैं उनका जो माइंड होता है वो क्रिमिनल माइंड होता है और उनका नेटवर्क भी काफी बड़ा होता है जो खूंखार कैदी होते हैं, जैसे कि अतीक अहमद। जिस तरीके से उमेश पाल की हत्या जेल में रहते हुए कर दी गई, इस पर सवाल खड़े होते हैं और ऐसे ही सर्च ऑपरेशन उन सब क्राइम को पर पूर्ण विराम लगा देते हैं। क्या आपको भी ये सर्च ऑपरेशन लगता है कि होने चाहिए? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अभी के लिए मेरे साथ बस इतना ही। देखते रहें India News. धन्यवाद।